आमादी पाटी की राजसभास्तान सर्थ स्वाती मालिवाल जो इन दिनों मीडिया में च्छाई वी हैं सुर्खियों में बनी वी हैं जिनका आरोप है कि उनके साथ मारपीट की गई दुलवहवार किया गया और ये मारपीट किसी और नहीं बलकि अर्विंद के जिवाल के पी इस पूरे मामले की बारे में आपको पूरी रिपोर्ट इस वीडियो में दिखाने जा रहे हैं इसलिए आप इस वीडियो को एन तक जरूर देखीगा सबसे पहले शुरुआत इस मामले के अपडेट के साथ करते हैं आज स्वाती मालिवाल मामले में दिल्य पूलिस ने अर्विंद के जिवाल के पीए विभव कुमार को गिरफतार कर लिया जिसकी बाद सीयम अर्विंद के जिवाल ने शाम पांच बजे एक पीसी की और सोरान उन्होंने कहा कि कल यानी के रहिवार को बारा बजे अपने न इसकी शुरुवात होती है 13 मई को जब एक खबर आए कि दिल्ली के मुखे मंद्री अर्वन केजिवाल के नीजी सचीव विभग कुमार ने सीम अवास पर आम आगमी पार्थी के संस्थापक सदस्यों में सेख और वर्तमान में आपकी राजसभास्तांसत स्वाती मालीवाल के साथ मार पीर की जिसे आम आगमी पार्थी ने इस केस से पल्ला जार लिया इतना ही नहीं आप ने इसे बीजेपी का शडियंद्र बता दिया और मालीवाल को बीजेपी का मोहरा बता दिया दिल्ली की मंद्री आतिश्री ने शुकरवार को पीसी की और कहा कि स्वाती मालीव जी को दिल्ली के मुख्य मंत्री अर्विंद केज़िवाल की घर 13 मही को सुभा भेजा गया इस साज़िश का इरादा था केज़िवाल पर जूठे आरोप लगाना स्वाती मालिवाल इस साज़िश का चेहरा थी स्वाती बीजेपी का मोहरा थी तो इसके बाद स्वाती मालिव और आज यूटर, उन्होंने आगे लिखा कि ये गुंडा पार्टी को धमका रहा है, ये गुंडा यानि की विभव कुमार, वो यहाँ पर आगे कहती हैं कि ये गुंडा ये धमकी दे रहा है, कि मैं अगर अरस्थ हो जाऊंगा तो सारे रास खोल दूंगा, इसलिए सभी इस से बचाने में जुटे वे हैं, आज उसके दवाव में पार्टी ने हार मान ली और एक गुंडे को बचाने के लिए पूरी पार्टी ने मेरे चरत्र पर ही सवाल उठाने शुरू कर दिये, वही राज़ितिक बयान बाजी के बीच दिल्ले पुलिस ने कारवाई भी पुरवार शाम को सेम अर्विन के जीवाल के आवास पर पहुंची थी, जहां ये सीन फिर से रिक्रियेट किया गया और वहाँ पर मौझूद स्टाफ से पूछ स्टाज भी की गई, लेकिन इस सब के बार, अलावा, सवाल अभी भी यही बना हुआ है कि आखिर स्वाती माल के साथ बजसलू की मारपीट क्यों की गई, मारपीट की वज़ा क्या रही है, कौन सी वो बात है जिस बात को लेकर बहस्वी और मामला मारपीट तक पहुँच गया, हलाकि इस पूरे मामने पर विववक कुमार ने भी स्वाती मालिवाल पर कई सारे आरोप लगाए है और